रामनिवास के दो बेटे थे। वो एक किसान था। उसका अपना एक शिमलामिर्च का खेत था। वो खूब मेहनत करके अपने खेत में शिमलामिर्च उगाता और बाजार में जाकर उन्हें अच्छे दाम पर बेच देता। कुछ सालों बाद जब रामनिवास बूढ़ा हो गया तो उसके दोनों बेटों ने मिलकर खेती का सारा काम संभाल लिया। कुछ समय बाद दोनों भाइयों की शादी भी हो गई। तभी एक दिन
अजीत, ये सब क्या चल रहा है? इतने दिन हो गए, तुम हर रोज बस मुझे पाँच सौ रुपए लाकर दे देते हो। जब तुम खेत में कटाई करते थे और मैं बाजार में शिमलामिर्च बेचने जाता था, तब तो हर रोज की कमाई कम से कम दो हजार की होती थी और मैं उसमें से आधे पैसे तुम्हें दे देता था। लेकिन जब से मैंने कटाई करनी शुरू की है, तब से तुम पैसों में झोल कर रहे हो। ये आप कैसी बातें कर रहे हो भैया? मैं तो आपको कमाई के आधे पैसे दे देता हूँ। मुझे नहीं पता जब आप सब्जी बेचते थे तो इतनी कमाई कैसे होती थी। वैसे भी बाजार में इतनी सारी सब्जियों की दुकान है, लोगों को जहाँ से सस्ती सब्जी मिलती है वो वहाँ से खरीद लेते हैं, इसीलिए मुझे भी शिमलामिर्च सस्ती करके बेचनी पड़ती है।
सुनील का छोटा भाई अजीत बहुत ही लालची था। वो हर रोज शिमलामिर्च बेचकर लगभग दो हजार रुपए कमाता और उसमें से सिर्फ पाँच सौ रुपए ही सुनील को देता।
आज तो सुनील भैया ने मुझे टोक ही दिया। आज तो जैसे तैसे करके मैंने बात को संभाल लिया, लेकिन अगर उन्हें पता चल गया कि मैं इस तरह पैसों का झोल कर रहा हूँ तो मुश्किल हो जाएगी।
इससे पहले कि ऐसा कुछ हो, मैं तो कहती हूँ खेत का बंटवारा कर दो। थोड़े बहुत पैसे में खेत संभालने के लिए एक नौकर रख लेंगे और इस चिकचिक से भी हमारा पीछा छूटेगा। अपनी पत्नी की बात मानकर अजीत अपने पिता से बंटवारे की बात करता है। बंटवारे की बात सुनते ही उसके पिता साफ इनकार कर देते हैं।
तुम दोनों भाइयों को खेत में एक साथ काम करने में भला क्या दिक्कत है? मैं नहीं चाहता मेरे दोनों बेटों में किसी चीज का कोई बंटवारा हो। रहना है तो दोनों साथ मिलकर रहो।
अपने पिता की बात सुनकर अजीत आग बबूला हो जाता है। क्या हुआ? ऐसा क्या कह दिया पिताजी ने जो आप इतने गुस्से में हो?
पिताजी कह रहे हैं कि मेरे होते हुए मैं ऐसा कुछ भी नहीं होने दूंगा। कोई बात नहीं पिताजी, आप भी अब कितने साल के मेहमान हो। आपके जाते ही आपके इस बेटे का वो हाल करूंगा कि आप आज किए गए अपने फैसले पर बहुत पछताओगे।
रामनिवास के जीते जीते तो अजीत जमीन का बंटवारा नहीं करवा पाया, लेकिन कुछ समय बाद रामनिवास की मृत्यु हो गई, जिसके बाद अजीत ने धोखे से बंटवारे के कागजात के बहाने सारी जमीन के कागजात पर सुनील का अंगूठा लगवा लिया और सारी की सारी खेती और घर की जमीन अपने नाम करवा ली।
अगर मुझे पता होता तो इतना नीच है तो मैं पहले ही तुझसे सावधान रहता। इससे तो अच्छा होता कि पिताजी पहले ही इस जमीन का बंटवारा कर देते।
अगर उन्होंने ऐसा कर दिया होता तो मुझे ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। पर अब ऐसा हो गया है तो अपने बीवी बच्चों को लेकर आराम से निकल जाओ यहाँ से, वरना तुम्हें यहाँ से निकालने के और भी तरीके पता है मुझे।
अजीत अपने भैया भाभी और उनके बच्चों को घर से बाहर निकाल देता है। सुनील बेचारा अपने बीवी बच्चों को लेकर इधर-उधर रास्ते पर एक घर की तलाश में भटकता रहता है। तभी उसे रास्ते पर एक बूढ़े काका टोकते हुए कहते हैं,
रुको बेटा रुको, तुम राम निवास के बेटे हो ना? हाँ काका, मैं उनका बड़ा बेटा हूँ, लेकिन आप मेरे पिताजी को कैसे जानते हैं? अरे बेटा, लगता है तूने मुझे पहचाना नहीं। मैं तेरे पिता का दोस्त योगेश्वर हूँ। बचपन में कितनी बार तुम्हारे घर भी आता था। बड़ा ही अच्छा दोस्त था रामनिवास मेरा। अरे हाँ, याद आया। नमस्ते काका। नमस्ते बेटा, नमस्ते। लेकिन तुम इस तरह से अपना बोरिया बिस्तरा बाँध कर कहाँ जा रहे हो? कहीं और घर ले लिया है क्या तुमने?
योगेश्वर के ऐसा पूछने पर सुनील उसे सारी बात बताता है। योगेश्वर काका को भी अजीत के इस हरकत के बारे में सुनकर बहुत ही बुरा लगता है।
मुझे यकीन नहीं हो रहा कि अजय तुम्हारे साथ ऐसा कर सकता है। पर बेटा, अगर तुम चाहो तो मेरे पास एक छोटा सा घर खाली है, वहाँ पर तुम रह सकते हो। जब मेरा बुरा वक्त चल रहा था तब तुम्हारे पिता ने भी मेरी बहुत मदद की थी। क्या पता तुम्हारी मदद करके मेरा वो ऋण उतर जाए। आपकी बहुत बहुत मेहरबानी काका।
योगेश्वर काका उन्हें रहने के लिए अपना एक छोटा सा घर दे देते हैं, लेकिन सुनील के पास अब कमाई का कोई साधन नहीं रहता। तभी एक दिन उसकी पत्नी उससे कहती है, देखिए जी, अब हमारे पास रहने के लिए कोई बड़ा खेत तो नहीं है, लेकिन ये छोटा सा आंगन है। हम इस आंगन में थोड़ी बहुत शिमलामिर्च उगाकर अपना गुजारा कर सकते हैं। आप बाजार से जाकर शिमलामिर्च के बीज ले आइए। सुनील शिमलामिर्च के बीज लेने जाता है तो उसे रास्ते में एक घायल कबूतर मिलता है। वो उस कबूतर की ऐसी हालत देखकर अपने रुमाल से पट्टी बनाकर उसके पैरों पर बांध देता है और उसे पानी पिलाता है। तभी अचानक वो कबूतर एक जिन में बदल जाता है। अचानक अपने सामने जिन को देखकर सुनील बुरी तरह घबरा जाता है।
अरे तुम मुझसे घबराओ मत, मैं अच्छा जिन हूँ। मैं तो बस तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हारी परीक्षा ले रहा था। जब तुम वहां से चलकर आ रहे थे तभी मैंने भांप लिया था कि तुम परेशान हो। इसीलिए मैंने सोचा कि अगर तुम इस परीक्षा में सफल हुए तो मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा।
कैसी परीक्षा और कैसी मदद? देखो, तुमने घायल कबूतर की मदद करके एक नेक काम किया, जिससे तुम मेरी मदद के हकदार हो गए। मैं जानता हूं कि तुम्हारे भाई ने तुम्हारे साथ छल किया। तुम्हारे पास अब कोई धन दौलत नहीं है, इसीलिए मैं तुम्हें यह जादुई शिमलामिर्च के बीज देता हूं। तुम इन्हें अपने आंगन में जाकर बो देना। तुम एक नेक इंसान हो, इसीलिए इससे उगने वाला शिमलामिर्च का पौधा तुम्हारे जीवन में उन्नति लेकर आएगा। लेकिन अगर किसी लालची इंसान ने कभी इस पौधे से जादुई शिमलामिर्च तोड़ने की कोशिश की तो उसी दिन से उसका पतन शुरू हो जाएगा। तुमने मेरी मुश्किल में मेरी मदद की, इसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद।
जिन का धन्यवाद करके सुनील अपने घर लौट जाता है। वो घर आकर अपनी पत्नी को सारी बात बताता है। तभी उसकी पत्नी उन बीजों को अपने छोटे से आंगन में बो देती है। अगले दिन जब दोनों पति पत्नी आंगन में जाकर देखते हैं तो उन्हें शिमलामिर्च के पौधे पर एक सोने की शिमलामिर्च उगी हुई मिलती है। देखिए जी, इस पौधे पर तो सोने की शिमलामिर्च उगी हुई है। उस जिन ने बिल्कुल ठीक कहा था कि ये जादुई शिमलामिर्च का पौधा है, हमारे घर में उन्नति लेकर आएगा। अब जल्दी से जाइए और इस सोने की शिमलामिर्च को सुनार के पास जाकर बेच आइए। सुनील सोने के शिमलामिर्च को लेकर सुनार के पास बेचने जाता है। उस सोने की शिमलामिर्च के बदले सुनार उसे अच्छे खासे पैसे दे देता है। अब हर रोज जादुई शिमलामिर्च का पौधा उन्हें एक सोने की शिमलामिर्च देता। सुनील हर रोज उस सोने की शिमलामिर्च को तोड़कर अलग-अलग गांव में सोनारों के पास बेच देता। कुछ ही समय में ऐसा करते करते सुनील बहुत अमीर हो गया और उसने अपना एक बहुत ही बड़ा आलीशान सा घर बना लिया। जब उसके छोटे भाई अजीत को इस बारे में पता चला तो एक दिन वो उसके घर की ओर चल दिया। उसने देखा कि घर के आंगन में उसके भाई भाभी खड़े हैं। वो छिपकर उनकी बातें सुनने लगा। सुनिए जी, आप जल्दी से इस सोने की शिमलामिर्च को तोड़कर सुनार को बेच आइए। हमारी कामवाली का बेटा बहुत बीमार है। इस सोने की शिमलामिर्च को बेचकर हमारे पास जितने भी पैसे आएंगे हम वो सारे पैसे उसे दे देंगे। अजीत जैसे ही सोने की शिमलामिर्च के बारे में सुनता है वैसे ही उसके मन में लालच आ जाता है।
अच्छा, तो ये बात है, इसीलिए इतने कम समय में ये फटीचर इतना अमीर हो गया। कोई बात नहीं सुनील भैया, इस जादुई शिमलामिर्च के पौधे से आपको जितना भी फायदा मिलना था मिल गया, लेकिन अब एक और दिन भी मैं इस पौधे को आपके घर में नहीं रहने दूंगा।
अजीत वहीं पर छिपकर रात के होने का इंतजार करता है। रात होते ही वो उनके आंगन में जाकर उस जादुई शिमलामिर्च के पौधे को उखाड़कर अपने घर में ले जाता है।
अभी के अभी इसे अपने आँगन में बो देता हूँ, फिर तो सुबह तक मुझे भी सोने की शिमलामिर्च मिल जाएगी।
पूरी रात यही सोचते सोचते अजीत और उसकी पत्नी ठीक से सो भी नहीं पाते। सुबह उठकर दोनों जैसे ही अपने आँगन में जाते हैं तो देखते हैं कि शिमलामिर्च के पौधे पर एक सोने की शिमलामिर्च उगी हुई है। दोनों पति पत्नी दौड़कर उस सोने की शिमलामिर्च को तोड़ने जाते हैं, लेकिन वो जैसे ही उस सोने की शिमलामिर्च को हाथ लगाते हैं, वैसे ही उन दोनों को बड़ा ही जोरदार बिजली का झटका लगता है और वो दोनों वहाँ से दूर जाकर गिरते हैं। तुम दोनों को क्या लगा कि मैं तुम जैसे नीच लोगों को अपने आप को तोड़ने दूँगी? मैं एक जादुई सोने की शिमलामिर्च हूँ। मैं सिर्फ उन्हीं लोगों के काम आती हूँ जो सच्चे और नेक दिल के होते हैं। तुमने अपने भैया भाभी के साथ जो किया, आज से तुम्हें उसका भुगतान करना पड़ेगा। तुम्हारे पास जितनी भी धन दौलत छल से कमाई हुई है, वो सब तुमसे छीन जाएगी। इतना कहकर जादुई शिमलामिर्च का पौधा वहाँ से गायब हो जाता है और वापस सुनील के आँगन में जाकर लग जाता है। वो देखिए जी, वो तो रहा शिमलामिर्च का पौधा। मैं कह तो रही थी ना कि आँगन में ही होगा, भला पौधा अपने आप चलकर थोड़ी ना कहीं चला जाएगा।
अरे लेकिन जब मैंने थोड़ी देर पहले आँगन में आकर देखा था तो ये पौधा यहाँ नहीं था।
अब आप ये सब छोड़िए और जाकर सोने की शिमलामिर्च को तोड़कर बेच आइए। हमें आज गौशाला जाकर गौ माता के लिए दान करना है। सुनील और उसकी पत्नी हमेशा जादुई शिमलामिर्च की मदद से जरूरतमंद लोगों की मदद किया करते हैं, इसलिए जादुई शिमलामिर्च का पौधा उनसे हमेशा खुश रहता। वहीं दूसरी ओर अजीत, जिसने छल करके अपने ही भैया भाभी को घर से बाहर निकाल दिया, उनकी सारी जमीन जायदाद को हड़प लिया, जादुई शिमलामिर्च के श्राप के कारण उनसे उनकी सारी संपत्ति धीरे-धीरे करके बिल्कुल छिन गई। इसलिए अंत में उन्हें लोगों के यहाँ काम करके अपनी दो वक्त की रोटी कमानी पड़ी। इसलिए कहते हैं, हमें कभी भी किसी का हक नहीं मारना चाहिए, सदा ईमानदारी से अपना जीवन जीना चाहिए। सोनपुर नाम के एक गाँव में पुष्पा अपने बहु बेटों के साथ रहती थी। उसके बड़े बेटे किशन का सोनू नाम का पाँच साल का बेटा भी था। लेकिन कुछ समय पहले एक सड़क दुर्घटना में पुष्पा के बड़े बेटे किशन और बहू का देहांत हो गया, जिसके बाद पुष्पा की छोटी बहू विशाखा उन दोनों के साथ बहुत ही बुरा बर्ताव करने लगी।
चाची, चाची, मुझे खाना दो ना, मुझे बहुत भूख लग रही है।
देखो तो, मुझसे खाना तो ऐसे मांग रहा है जैसे यहाँ पर राशन भरने के लिए इसके बाप ने मुझे पैसे दिए हो। ये तू किस तरह से बात कर रही है बहू? तू जानती है कि अभी कुछ समय पहले इसने अपने माता-पिता को खोया है, उसके बाद भी तो इससे इतनी बेरुखी से बात कर रही है। बेचारा तुमसे खाना ही तो मांग रहा है। हाँ तो मैं इसकी नौकर लगती हूँ क्या? अपने माँ बाप को तो खा गया, अब हाथ धोकर हमारे पीछे पड़ा रहता है।
आपको इस पर इतना ही तरस आ रहा है तो खुद ही बनाकर दे दो ना। मैं तो नहीं बनाने वाली कोई खाना वाना, मनहूस कहीं का। पहले तो इसके पैदा होते ही पिताजी चल बसे, थोड़ा बड़ा हुआ तो अपने माँ बाप को भी खा गया। ये थोड़े दिन और इस घर में रहा तो हम सबको खा जाएगा। चल जा यहाँ से, नहीं है यहाँ कोई खाना वाना। विशाखा पुष्पा के सामने ही सोनू को खूब खरी खोटी सुनाती थी। बेचारा छोटा सा सोनू अपनी चाची के मुंह से ऐसी ऐसी बातें सुनकर रोता हुआ वहां से चला जाता है और अपने दादी माँ के बिस्तर में छुपकर लेट जाता है। जरा भी शर्म नहीं आई ना तुझे उस छोटे से बच्चे को ऐसे बातें बोलते हुए? कुछ तो शर्म कर, अपने अंदर भगवान का भी थोड़ा सा डर रख, वो सब देख रहा है। देखो माँ जी, मुझे अपना ये ज्ञान देना बंद करो, नहीं तो अगर किसी दिन मेरा दिमाग खराब हो गया तो दोनों दादी पोते को घर से रफा दफा कर दूंगी। अब इस घर में आपको बचाने वाले आपके बड़े बहू और बेटे नहीं हैं। अब इस घर में सिर्फ और सिर्फ मेरा राज चलता है। समीर जी भी अब वही करते हैं जो मैं उनको करने को कहती हूँ। इसलिए अगर इस घर में रहना है तो वैसे ही रहो जैसे मैं चाहती हूँ। एक दिन तुझे तेरी करनी का फल जरूर मिलेगा। जैसा तू आज हमारे साथ कर रही है, कल को तुझे उसका परिणाम तो भोगना ही पड़ेगा। बुढ़िया, लगता है तुझे मेरा थोड़ा सा भी खौफ नहीं है। जा, चुपचाप जाकर सारे बर्तन धो। मुझे एक घंटे के अंदर पूरी रसोई अच्छी तरह साफ मिलनी चाहिए। उसके बाद तू मेरे और समीर जी के लिए खाना बनाएगी और उस खाने में से अगर कुछ बच जाए तो तू और तेरा वो पोता उस खाने को हमारी भीख समझकर खा लेना, क्योंकि मैं तुम दोनों को यहाँ रहने दे रही हूँ, वो तुम दोनों के लिए बहुत बड़ी बात है। जब पुष्पा का बड़ा बेटा जिंदा था तो वो घर में सभी लोगों का बहुत ही ध्यान रखता था। उसके लिए उसका परिवार बहुत कीमती था। लेकिन उसका छोटा भाई समीर उससे बिल्कुल अलग था। वो ना तो अपनी माँ से प्यार करता और ना ही उसे अपने भतीजे सोनू से कोई लगाव था। जैसा वो खुद था, ठीक वैसे ही उसकी पत्नी विशाखा भी थी। वो जब भी काम से लौटता था तो उसकी पत्नी हर रोज उससे सोनू की कोई ना कोई झूठी शिकायत लगाया करती थी। इसलिए वो हर रोज सोनू को बुरी तरह पीटता था। ओ बुढ़िया, खाना बना या नहीं अब तक? समीर जी कब से बाहर खाने का इंतजार कर रहे हैं। पाँच मिनट के अंदर खाना ले आओ, वरना तुम दोनों को तो आज बचा कुचा खाना भी खाने के लिए नहीं दूंगी। बहू बेटे के डर के मारे पुष्पा जल्दी से टेबल पर खाना परोसती है। उस खाने को देखते ही विशाखा अपना मुंह बना लेती है। मैंने कहा था कि खाने में कुछ ढंग का बनाना, आज फिर से ये दाल बनाकर रख दी।
ये क्या है? पूरा बेस्वाद खाना। इस खाने को तो गली का कुत्ता भी ना खाए।
कोई नहीं, अगर गली का कुत्ता इस खाने को नहीं खाएगा तो क्या हुआ, हमारे घर में रहने वाले दो पालतू तो इसे खा ही लेंगे। ये लो, ये ले जाओ इस खाने को और खाओ अपने लाडले पोते के साथ। समीर जी, आप हमारे लिए बाहर से कुछ ऑर्डर कर लो और बिल के पैसे इस बुढ़िया से ले लेना।
बहू, मेरे पास बिल के पैसे भला कहाँ से आएँगे? अच्छा, ज्यादा तेज मत बन बुढ़िया। कल देखा था मैंने तुझे पेंशन लाते हुए। जा, पेंशन के पैसे लेकर आ। लेकिन वो पैसे तो मैंने मजबूरी के लिए रखे हैं, उन्हें मत लो। कौन सी मजबूरी बुढ़िया? इस धरती पर तेरे दिन ही कितने बचे हैं जो तुझे अब पैसे जोड़ने हैं। जा चुपचाप पेंशन लेके आ, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बेटा, ये तेरे सामने मुझसे कैसे बात कर रही है? तू इसको कुछ कहता क्यों नहीं है?
अरे भला मैं इसे कुछ क्यों कहूँगा? ये कुछ गलत थोड़ी ना कह रही है। तुम्हें करना क्या है इस उम्र में पैसे जोड़कर? मांग रही है तो दे दो ना। पता नहीं तुझे कितना पैसा बचा कर रखना है। जा, जाकर पैसे लेकर आ।
बेचारी पुष्पा को डर के मारे अपने पेंशन के पैसे भी उन दोनों को देने पड़ते हैं। अब वो दोनों हर महीने पुष्पा के साथ ऐसा ही करते। उन्होंने धीरे धीरे करके पुष्पा के पास थोड़ा बहुत जमा पैसा भी उससे छीन लिया और झूठ बोलकर जायदाद के कागजों पर भी उससे दस्तखत करवा लिए। रातों रात उन्होंने उन दोनों को घर से बाहर निकाल दिया। बेचारी पुष्पा भरी रात में अपने पोते को लेकर रहने का कोई आसरा ढूँढने लगी।
दादी माँ, दादी माँ, इतनी रात को मुझे यहाँ बहुत डर लग रहा है। हम रात को कहाँ रहेंगे?
डर मत बेटा, ये समय भी गुजर जाएगा। भगवान हमारी मदद जरूर करेंगे। अरे वो देख, लगता है वो किसी का अमरूद का बाग है। आज रात हम उस अमरूद के बाग में ही सो जाते हैं। पुष्पा अपने पोते को लेकर उस अमरूद के बाग में चली जाती है। वो दोनों वहां पर एक अमरूद के पेड़ के नीचे जाकर सो जाते हैं। सुबह होती है तो सूरज की किरणें उन पर पड़ने से पहले ही उन्हें एक बड़ी ही प्यारी सी आवाज़ सुनाई देती है।
तुम दोनों अभी तक सो रहे हो? थोड़ी देर में तो सूरज चाचू भी उग जाएंगे। तुम कब तक ऐसे ही सोते रहोगे? चलो चलो, जल्दी से उठ जाओ और मुझे सुप्रभात बोलो।
अरे, ये सुबह सुबह कौन हमारे पास आकर बोल रहा है?
दादी माँ, दादी माँ, क्या आपने भी अभी वो प्यारी सी आवाज सुनी या फिर मैं कोई सपना देख रहा हूँ?
नहीं नहीं, आवाज तो मैंने भी सुनी, लेकिन वो आवाज थी किसकी?
वो आवाज मेरी थी। मैं जादुई हरा अमरूद हूँ। ये मेरा जादुई अमरूदों का बाग है। ये बाग सिर्फ उन लोगों को ही नजर आता है जो अच्छे और सच्चे होते हैं। लेकिन तुम आधी रात को मेरे बाग में आए, क्या तुम अपना रास्ता भटक गए हो?
नहीं अमरूद बेटा, हम कोई रास्ता नहीं भटके थे, बल्कि हमें तो मेरे बहू बेटे ने घर से निकाल दिया।
और दादी, कल चाचा ने मुझे मारा भी था। जब मैं उन्हें कह रहा था कि आप मुझे और दादी को घर से मत निकालो, तो उन्होंने मुझे बहुत पीटा। ये देखो, मेरे हाथ और पैरों पर नील के निशान पड़ गए हैं। क्या कहा? उन लोगों की ये जुर्रत! मैं उन लोगों को अभी सबक सिखाता हूँ।
नहीं अमरूद बेटा, जिन लोगों के अंदर से अपने सगे रिश्तों का एहसास ही खत्म हो गया है, मुझे उन्हें कोई सबक नहीं सिखाना।
उनका सबक तो एक दिन भगवान ही उन्हें सिखाएँगे। अगर तुम हमारी मदद करना ही चाहते हो तो हमें यहाँ रहने की इजाज़त दे दो। हमारे पास रहने के लिए कोई और जगह नहीं है।
ठीक है माँ जी, मैं आपके लिए इस जादुई अमरूद के बाग में एक सुंदर सा घर बना देता हूँ। वहाँ आप दोनों आराम से रह पाओगे और उस घर में आपको किसी भी चीज की कोई कमी नहीं होगी। आपका जो मन करे वो आप खाना, आप जो भी चाहोगे आपके सामने वो हाजिर हो जाएगा।
जादुई हरा अमरूद बाग में उन दोनों के लिए एक सुंदर सा घर बनाता है, जहाँ वो दोनों खुशी खुशी रहने लगते हैं। लेकिन उन दोनों को घर से निकालने के बाद विशाखा और समीर की ज़िंदगी बहुत ही दुख भरी हो जाती है। लाख कोशिशों के बावजूद भी विशाखा माँ नहीं बन पाती। सभी मेडिकल रिपोर्ट्स नॉर्मल होने के बाद भी उन दोनों को कोई औलाद नहीं होती। तब वो दोनों मंदिर में एक बच्चे के लिए मन्नत मांगने जाते हैं, जहाँ एक पंडित जी उन्हें देखकर उनसे कहते हैं,
यहाँ मंदिर में आकर भले ही भगवान से कितनी भी मन्नतें कर लो, लेकिन जो तुमने अपनी माँ और भतीजे के साथ किया है, आज उसी का फल तुम्हें मिल रहा है। भगवान भी तुम्हारी झोली तभी भरेगा जब तुम जाकर उन दोनों लोगों से माफी मांगोगे, वरना याद रखना पूरी जिंदगी एक औलाद के लिए तरसते रहोगे।
पंडित जी की बातें सुनकर उन दोनों को अपनी गलती का एहसास होता है। उस दिन से वो दोनों जगह जगह उन दोनों को ढूँढने लगते हैं, लेकिन बहुत ढूँढने के बाद भी वो दोनों उन्हें कहीं नहीं मिलते। काश हमने उन दोनों के साथ ऐसा ना किया होता। माँ जी ठीक ही कहती थी, तुम्हारी इस करनी का फल एक दिन भगवान तुम्हें जरूर देंगे। उन्हीं कर्मों का फल है जो आज हमें औलाद के लिए तरस रहे हैं। उन दोनों को ढूंढते हुए यूँ ही कुछ समय बीत जाता है। तभी एक दिन उन दोनों को रास्ते से गुजरते हुए सोनू स्कूल यूनिफॉर्म में नजर आता है। अजी वो देखिए, वो रहा सोनू। वो दोनों सोनू को देखते ही भागकर उसके पास जाते हैं। अचानक उन दोनों को अपने सामने देखकर सोनू बुरी तरह से डर जाता है।
आप दोनों मुझे जाने दो, मैं यहाँ रुकूँगा तो आप मुझे फिर से मारोगे। प्लीज मुझे दादी माँ के पास जाने दो। नहीं बेटा, अब हम तुम्हें नहीं मारेंगे। हम तुम दोनों से माफी मांगने के लिए बहुत दिनों से तुम्हें ढूंढ रहे हैं। तुम हमें माँ के पास ले चलो, हम उनसे भी माफी मांगना चाहते हैं। आप सच कह रहे हैं? हाँ बेटा, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं, हमें माँ के पास ले चलो।
उन दोनों की बातों पर यकीन करके सोनू उन्हें अपनी दादी माँ के पास ले जाता है। पुष्पा को अपने सामने देखते ही वो दोनों उसके पैरों में जाकर गिर जाते हैं और गिड़गिड़ाते हुए उन दोनों से माफी मांगने लगते हैं। आप दोनों हमें माफ कर दीजिए, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। हमें आप दोनों के साथ इतना बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए था। आप हमें माफ कर दीजिए, प्लीज आप हमारे साथ घर चलिए।
तो आ ही गए तुम दोनों। मैं पहले से ही जानता था कि ये दोनों यहाँ आने वाले हैं। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम दोनों को भगवान ने तुम्हारे बुरे कर्मों की अच्छी सजा दी है।
माँ जी, ये दोनों यहाँ इसलिए आए हैं क्योंकि इन दोनों ने जो आपके साथ किया है उसके दंड स्वरूप भगवान ने इन दोनों से माता और पिता बनने का सौभाग्य छीन लिया। ये दोनों पंडित जी के कहने पर यहाँ आए हैं।
तुमने बिल्कुल सच कहा। अगर भगवान हमारे साथ ऐसा ना करते तो हमें कभी अपनी गलती का एहसास नहीं होता। हम अपने किए पर सचमुच बहुत ही शर्मिंदा है। इतना कहकर वो दोनों उनके सामने रोने लगते हैं। तभी उन्हें उन दोनों पर तरस आ जाता है। उन दोनों को ऐसे रोते हुए देखकर पुष्पा जादुई हरे अमरूद से कहती है, अमरूद बेटा, इन दोनों को अपनी गलती का एहसास है, इसलिए मैं इन्हें माफ करती हूँ। मैं तुमसे एक विनती करना चाहती हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम अपने जादू से कुछ भी कर सकते हो, इसलिए तुम अपनी जादू से मेरे बहू विशाखा की गोद भर दो। मैं नहीं चाहती कि मेरी बहू बेटे की जिंदगी उनकी औलाद के बिना सूनी रहे।
ठीक है माँ जी, अगर आप ऐसा चाहती हैं तो मैं ऐसा ही करूंगा। ये मेरे जादुई बाग का जादुई अमरूद है, तुम इसे खा लो। इससे तुम्हें एक बहुत ही सुंदर और स्वस्थ संतान की प्राप्ति होगी।
जादुई हरे अमरूद को लेकर वो सभी वहां से चले जाते हैं। नौ महीने बाद विशाखा एक प्यारी सी बच्ची को जन्म देती है। उसके बाद वो फिर कभी उन दोनों के साथ बुरा बर्ताव नहीं करती, बल्कि सोनू को अपने सगे बेटे की तरह पालती है और अपनी माँ की तरह ही पुष्पा की सेवा भी करती है। उनके परिवार में सभी लोग अब खुशी-खुशी मिलजुल कर रहने लगते हैं।